हेलो प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आप सबका। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण छूट गया टॉपिक अपना भौगोलिक उपनाम और प्राचीन नाम वाला। तो इसके कुछ 20-30 प्रश्न हैं, 30-40 प्रश्न हैं, तो उनको देख लेते हैं। और कौन से नंबर का टेस्ट है ये अपना, तो ज्योग्राफी में जो सेकंड लास्ट टेस्ट है 22वें नंबर का। इसके बाद एक और लास्ट और बचा है आपका 23वें नंबर का टेस्ट, और वो रहेगा राजस्थान में जो विविध बातें हैं, मतलब ओवरऑल जितने टॉपिक हैं अपने, ये 22 टॉपिक हैं, इनमें से इनके अलावा भी कुछ चीज़ें ऐसी होगी जो इनके बायोन्ड हैं, तो कुछ प्रश्न हैं जो उसके भी हम हल करेंगे, और वो अपना लास्ट कल ज्योग्राफी का टेस्ट रहेगा। तो अभी बात करते हैं यहाँ भौगोलिक उपनाम और प्राचीन नाम, ये आज टॉपिक है। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसको। पहला प्रश्न है अपना इस टेस्ट के अंतर्गत, प्रतापगढ़ का भूभाग क्या कहलाता है? तो प्रतापगढ़ है वो कांठल के नाम से फेमस है, और प्रतापगढ़ में जो माही नदी बहती है वो कांठल की गंगा के नाम से फेमस है। गंगा अगर आ जाए तो फिर वो माही नदी है, ये आपको याद रखना, मतलब याद है, वैसे याद रखने की आवश्यकता है किसी को तो याद रखना उसको। और बाकी ये जितने नाम आ रहे हैं, जैसे ऊपर माल है तो बिजोलिया से चित्तौड़गढ़ में भैंसरोडगढ़ तक है। डांग का मतलब होता है डांग क्षेत्र, चौकरौली धौलपुर है, सवाई माधोपुर है, ये क्षेत्र चंबल का आसपास का क्षेत्र डांग कहलाता है। और मगरा का मतलब पहाड़ियां होता है, ये आप जानते ही हैं मेवाड़ में। माछली मगरा का नाम सुना होगा आपने उदयपुर में, वही मगरा शब्द है ये। आगे है कौन सा क्षेत्र वागड़ कहलाता है? तो इस क्षेत्र को वाग वागड़ या वागवर प्रदेश के नाम से जानते हैं। तो डूंगरपुर बांसवाड़ा का क्षेत्र है वो वागड़ के नाम से जाना जाता है, सबको बहुत अच्छे से पता है। सीकर चुरू झुंझुनू है वो शेखावटी कहलाता है। अलवर अगर और अलवर और जयपुर की बात करें, वैसे खास तौर से जयपुर तो ढूंढाड़ कहलाता है, ये मेवात क्षेत्र कहलाता है अलवर। और पाली सिरोही को गोडवाड़ भी कहते हैं। बांगड़ प्रदेश के अंतर्गत कौन से आएंगे? तो नागौर, सीकर झुंझुनू वैसे खास तौर से जो नागौर का भाग भी कुछ इसमें आता है, तो फिर बांगड़ प्रदेश के अंतर्गत जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा तीसरा ऑप्शन, यहाँ पर ये वाला। उदयपुर की तस्त्री नुमा आकृति की पहाड़ियां कहलाती है। तस्त्री नुमा जो पहाड़ियां होती हैं उनको क्या कहते हैं? तो गिरवा कहते हैं। उदयपुर के आसपास ये छितराए हुए रूप में पाई जाती हैं और इनको गिरवा के नाम से हम जानते हैं। वैसे यहाँ जो शब्द हैं ये भी मेवल, बोराट और बाखर आगे हम देख रहे हैं, ये भी बहुत महत्वपूर्ण शब्द हैं। गोगुंदा से और इस मतलब कि बाकर हैं वो पहाड़ियां हैं, तीखी नुकीली पहाड़ियां हैं। मेवल का मतलब जो डूंगरपुर बांसवाड़ा साइड की पहाड़ियां पहाड़ियां हैं, गोलाकार पहाड़ियां हैं वो हैं। और बोराट का तो बोराट का जो पठार है वो काफ़ी फेमस है, तो इस कारण से हमें ये सारे शब्द हैं जो ध्यान होने चाहिए। सिंह द्वार किसे कहते हैं? राजस्थान का सिंह द्वार, अलवर को राजस्थान का सिंह द्वार कहा जाता है, याद रखना है। पूर्वी प्रवेश द्वार भरतपुर को कहते हैं, सिंह द्वार है वो अलवर को कहते हैं।
और थार का प्रवेश द्वार किसे कहेंगे? तो थार का प्रवेश यानी कि थार में आप एंट्री करेंगे तो कहाँ से करेंगे? जोधपुर से करेंगे। तो यानी कि यहाँ जो चौथा ऑप्शन है वो सही हो जाएगा, थार का प्रवेश द्वार जोधपुर। वैसे एक चीज आप बाद में भी चेक करना, आज हम आज मतलब 20 जून को, 20 जून 2023 को ये क्लास रिकॉर्ड कर रहे हैं। इस क्लास से दो से तीन प्रश्न, केवल ये जो जितने प्रश्न हैं अपने इस क्लास में, दो से तीन प्रश्न आपको परीक्षा में देखने को मिलने वाले हैं। तो यहाँ जितने भी प्रश्न हैं उनको बहुत अच्छे से अगर याद नहीं है तो फिर याद करना, क्योंकि ज़्यादातर बीएसटीसी में पूछे जाते हैं वो उपनाम पूछे जाते हैं। और अन्य एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो भी उपनाम तो हमेशा महत्वपूर्ण रहते हैं, क्योंकि ज़्यादा पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो थोड़ा सा सावधानी से इनको देखना है। राजस्थान का पूर्वी प्रवेश द्वार अभी हम बात कर रहे थे, भरतपुर को राजस्थान का पूर्वी प्रवेश द्वार कहा जाता है, ये आपको याद होना चाहिए। और कुछ जगह हैं जो आप इसमें धौलपुर भी पढ़ेंगे तो थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट है, उसको सही करेंगे, इसमें कहाँ कौन सी किताब क्या बता रही है। रेगिस्तान का गुलाब किसे कहा जाता है? तो रेगिस्तान का गुलाब है वो जैसलमेर को कहा जाता है। यहाँ पर जो दूसरा ऑप्शन है अपना सही उत्तर हो जाएगा। सौ द्वीपों का शहर, काफी जबरदस्त प्रश्न है ये, सौ द्वीपों का शहर कहा जाता है बांसवाड़ा को, पक्का याद रखना है। राजस्थान का कानपुर के नाम से कौन कौन सा नगर है जो फेमस है? तो राजस्थान का कानपुर कहलाता है कोटा। शिक्षा नगरी भी है, नालंदा भी है राजस्थान का। राजस्थान का पंजाब के नाम से किसको जाना जाता है? तो सांचौर, जो कि जालोर जिले में है, और ये कहलाता है राजस्थान का पंजाब। खजुराहो के नाम से चर्चित नहीं है, मतलब तीन जगह ऐसी हैं जिनके नाम खजुराहो हो गए हैं, तो कौन सा चर्चित नहीं है खजुराहो के नाम से? तो यहाँ पर जो सही है देखो, राजस्थान का खजुराहो कहलाता है किराड़ू बाड़मेर, बाड़मेर में है ये, मूल रूप से ये ध्यान रखना है। मिनी खजुराहो कहते हैं भंड देवरा को, भंड देवरा कहाँ है? ये मिनी है और <clears throat> बारह में है, ये आपको पता होना चाहिए। मिनी खजुराहो है, ये पूरे राजस्थान का ही खजुराहो है। और जगत के बारे में, जगत का मतलब आपको ऐसे समझना है, जो मेवाड़ का खजुराहो कहलाता है, जगत अंबिका मंदिर है जहाँ पर, तो ये मेवाड़ का खजुराहो है। तो सबके नाम के साथ क्या लग गया, मैं इसके साथ खजुराहो है, इसके साथ खजुराहो है, इसके साथ भी खजुराहो, तो बच्चा कौन पुष्कर, यानी यहाँ जो सही उत्तर हो जाएगा वो हो जाएगा दूसरा। आगे है असंगत छांटिए, तो जंगल प्रदेश किसको कहा जाता है? बीकानेर को। मारवाड़ को जोधपुर का, मतलब जोधपुर को मारवाड़ कहा जाता है। और गोपाल पाल का मतलब करौली होता है यहाँ, तो यहाँ तो कोई समस्या वाली बात ही नहीं है, ये भी सही है, ये भी है। अब ब्रजनगर है वो दे रखा है हनुमानगढ़, जो कि गलत है। तो फिर ब्रजनगर किसको कहते हैं? तो अभी जस्ट हमने एक दो दिन पहले ही पढ़ा था, झालरापाटन को कहते हैं। झालरापाटन कहाँ है? झालावाड़ में है, झालरापाटन, याद रखना आपको।
किस ज़िले का पर्वतीय क्षेत्र आर्बुद प्रदेश कहलाता है? आर्बुद प्रदेश के नाम से जानता है। तो अरबू आबू कहाँ है वो पता लगा लो बस, यहाँ तो दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। और कौन सा स्थान मारवाड़ का लघु माउंट कहलाता है? तो राजस्थान के लघु माउंट के रूप में पीपलून बाड़मेर अपने नोट्स में भी दे रखा है और अच्छे से याद भी होगा आपको, तो तीसरा ऑप्शन इसमें सही उत्तर है। नेक्स्ट है सुमेलित करने वाला प्रश्न है, बढ़िया प्रश्न है, आराम से देखते हैं क्या है। जैसे नवाबों का शहर है पहला तो टोंक है वो तो सही है। उद्यानों का शहर है, उद्यानों का शहर कहा जाता है, कोटा में खूब सारे गार्डन है और सीवी गार्डन फ़ेमस है। बावड़ियों का शहर बूंदी है ही है, टेक्सटाइल सिटी अपना भीलवाड़ा जिंदाबाद है। तो फिर यहाँ पर जो एक दो तीन चार है वही ऑप्शन सही है, पहला ही ऑप्शन सही है। और सोलह के बाद हम बढ़ रहे हैं अभी सत्रहवें क्वेश्चन की तरफ़। जोधपुर के घरों में प्राय कौन से रंग के घर दिखते हैं? कितना बढ़िया प्रश्न है, एकदम से ब्लू सिटी भी कहते हैं, नीला शहर कहते हैं। तो वही प्रश्न है, थोड़ा अलग तरीके से पूछा गया है। नीला शहर अगर आ जाए परीक्षा में, नीला शहर, नीला शहर पूछ लिया जाए तो आपको ध्यान रखना कौन सा है, जोधपुर। और सफेद शहर पूछ लिया जाए व्हाइट सिटी, तो फिर आपको याद रखना है उदयपुर। और गुलाबी नगरी तो आप जानते ही हैं, हमारा ठिकाना गुलाबी नगर जयपुर। और लाल, लाल कोई वैसे नगर को कहा नहीं जाता है, लेकिन रेड डायमंड के नाम से जो है वो फ़ेमस है धौलपुर, क्योंकि वहाँ का लाल पत्थर है जो फ़ेमस है। आगे चलते हैं, राजस्थान का नाका किसे कहा जाता है? अजमेर। अजमेर को राजस्थान का नाका कहा जाता है एक तरीके से, तो याद रखना इंपॉर्टेंट है। हजार खंभों का नगर के नाम से भी जाना जाता है रणकपुर। अभी कल ये हिस्ट्री वाले टेस्ट, टेस्ट में कभी कभी इस तरह की स्थितियाँ बन जाती हैं, गड़बड़ हो गया था, लेकिन अब याद रखना आपको। चौदह सौ चौवालीस खंभे हैं इसमें, और चतुर्मुख मंदिर भी कहा जाता है क्योंकि चारों तरफ़ मूर्तियाँ हैं, चार मूर्तियाँ हैं। स्वतंत्रता प्रेमियों का तीर्थ स्थल के नाम से जाना जाता है। हल्दी घाटी को स्वतंत्रता प्रेमियों का तीर्थ स्थल भी कहा जाता है। तो यहाँ जो सही उत्तर होगा वो हो जाएगा तीसरा। और जो हल्दी घाटी है उसके खूब सारे उपनाम भी हैं, आपने याद कर रखे होंगे। थर्मोपोली है, गोगुंदा, बदायूनी, बदायूनी ने कहा था गोगुंदा का युद्ध, खमनोर का युद्ध भी कहा था, जबकि मेन जो है वो हल्दी घाटी है, जो जगह युद्ध की है वो। आगे है राजस्थान का कौन सा शहर माउंटेन और फाउंटेन का शहर कहलाता है? उदयपुर को माउंटेन फाउंटेन का शहर कहा जाता है। माउंटेन मतलब पहाड़ियां, फाउंटेन मतलब एक पेन से लगाया जा सकता है, इसका अर्थ यानी शिक्षा की नगरी भी ये है। और असंगत छांटने हैं बाईसवें प्रश्न में, तो राजस्थान का मैनचेस्टर तो भीलवाड़ा है, जैसे ये तो सही हो गया। और city of handloom, city of handloom hand tools, हैंड टूल्स के लिए नागौर फ़ेमस है भाई। हैंड टूल्स के लिए नागौर फ़ेमस है, यानी कि यहाँ पर जोधपुर गलत दे रखा तो दूसरा है वो असुमेलित है या असंगत है। फिर आगे गौरव चित्तौड़गढ़ है ही है, मरुस्थल का प्रवेश द्वार अभी पढ़ के आए हम, जोधपुर सही है। और व्हाइट सिटी का आ गया नाम तो व्हाइट सिटी के नाम से क्या, कौन सा शहर फ़ेमस है तो उदयपुर फ़ेमस है व्हाइट सिटी के नाम से। झीलें हैं खूब सारी और सफ़ेद रंग के यहाँ पर मकान ज़्यादा है, ऐसे याद रखना। कौन सा शहर राजस्थान की धातु नगरी कहलाता है? नागौर को क्या कहते हैं? धातु नगरी कहते हैं। राजस्थान का भुवनेश्वर ओशिया को कहते हैं, ये भी सबको याद है, बारहवीं सदी के मंदिर है वहाँ पर। झालरापाटन का प्राचीन नाम तो झालरापाटन के खूब सारे हैं, उनमें ब्रज नगर जो नाम है वो यहाँ पर हमें सही करना था, दूसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर हो जाएगा। और आगे पूछा गया है राजस्थान का एलोरा तो अपने झालावाड़ में जो गुफाएँ हैं उनको कोलवी की गुफाएँ कहा जाता है, बुद्ध, बौद्ध धर्म से संबंधित कुछ अवशेष वहाँ मिले हैं और याद रखना है राजस्थान का एलोरा, कोलवी, झालावाड़। पूर्वी राजस्थान का कश्मीर किसको कहा जाता है? मतलब राजस्थान का कश्मीर अलग हो गया, अब पूर्वी राजस्थान का कश्मीर यहाँ पूछ लिया गया है। तो पूर्वी राजस्थान में तो लग ही कश्मीर जैसा रहा है अलवर तो इसमें यहाँ सही उत्तर हो जाएगा चौथा, भक्ति और शक्ति की नगरी। तो इसमें तो चित्तौड़गढ़ आ ही रहा है, मीराबाई की भक्ति फ़ेमस है, इस कारण से ये भक्ति और महाराणा प्रताप मेवाड़ वैसे फ़ेमस ही रहा है शक्ति के हिसाब से, तो फिर चित्तौड़ सही हो जाएगा। तीर्थों के मामा के नाम से जाना जाता है, तो तीर्थों का मामा तो है पुष्कर और भांजा है मचकुंड, तो यहाँ पर तो सही उत्तर हो जाएगा अपना चौथा। मचकुंड ऑप्शन में नहीं है, लेकिन आपको ध्यान रखना, ये जैसे हरिद्वार कहलाता है और आदिवासियों का कुंभ कहलाता है, मंकी वैली कहलाता है गलता जी, सारे नाम आपको याद रखने हैं। इकतीसवें क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। इकतीसवां क्वेश्चन, प्राचीन काल में शोणितपुर के नाम से जाना जाता था, मतलब कौन सा नगर है जिसको शोणितपुर के नाम से जाना जाता था? नोट्स में भी है ये, बयाना भरतपुर को शोणितपुर कहा जाता था। शोणित का मतलब वैसे रक्त होता है। और राती घाटी के नाम से कौन सा शहर है जो फ़ेमस है? तो बीकानेर को राती घाटी भी कहा जाता है। कौन सा स्थान राजपूताने की कुंजी कहलाता है? मतलब राजपूताने पे अगर कब्जा करना तो उस पर कब्जा कर लो आप, तो केंद्र हाथ में आ जाएगा, तो अजमेर, क्योंकि राजस्थान के मैप में अगर हम अजमेर की लोकेशन देखें तो वो बिल्कुल सेंटर पॉइंट में आती है, इस कारण से अजमेर राजस्थान की कुंजी है, राजस्थान का नाका भी कहते हैं इसको, हृदय भी कहते हैं। राजस्थान का नंदन कानन के नाम से फ़ेमस है, सिलीसेढ़ झील है अलवर में है और उसको राजस्थान का नंदन कानन कहा जाता है। राजस्थान का ताजमहल किसको कहा जाता है? तो जसवंत थड़ा जोधपुर है, वो राजस्थान का ताजमहल कहलाता है, ऑप्शन नंबर तीन में है ये। अबली मिनी का महल है वो हाड़ौती का ताजमहल कहलाता है ना, मुकुंद सिंह ने बनाया था वो, याद रखना सब। भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश के नाम से प्रसिद्ध है, भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है विजय स्तंभ चित्तौड़गढ़ को, महाराणा कुंभा के द्वारा बनाया गया था, नौ मंजिला है और उसको भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश भी कहा जाता है। कौन सा शहर एशिया का वियना कहलाता है? नहीं पढ़ा होगा, अब याद रखना है, एशिया का वियना कहलाता है उदयपुर।
राजस्थान का कौन सा शहर म्यूजियम सिटी कहलाता है? जैसलमेर को म्यूजियम सिटी के नाम से भी जाना जाता है, याद रखना है, म्यूजियम सिटी आ जाए तो जैसलमेर। और राजस्थान का कौन सा शहर झीलों की नगरी के नाम से फेमस है? झीलों की नगरी उदयपुर काफी फेमस है, वो तो ये प्रश्न तो सबका वैसे सही होना ही था। आगे है राजस्थान का कौन सा शहर पूर्व का वेनिस कहलाता है? तो पूर्व का वेनिस भी किसको कहते हैं? उदयपुर को कहते हैं। तो यानी कि यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। राजस्थान का कौन सा शहर ब्लू सिटी के नाम से जाना जाता है? अभी जस्ट हम पढ़ के आए हैं, नीला शहर कौन सा है? जोधपुर। कौन सा शहर पहाड़ों की नगरी कहलाता है? किसको पहाड़ों की नगरी के नाम से आप जानेंगे? तो पहाड़ों की नगरी डूंगरपुर नाम में ही आ रहा है पहाड़। वैसे पहाड़ को अपने यहाँ लोकल बोलचाल में डूंगर कहते हैं। हरिद्वार के नाम से जाना जाता है। हरिद्वार के नाम से कौन सा जाना जाता है? तो हरिद्वार के नाम से अभी बात की थी हमने, चित्तौड़गढ़ का मातृकुंडिया। और कांठल के ताजमहल के नाम से कौन सा स्थान जाना जाता है? तो प्रतापगढ़ में एक दरगाह है जिसका नाम है काका जी की दरगाह। और कभी ये डायलॉग जरूर सुना होगा कि ये कि तुम्हारे काका जी की है क्या, तो ये दरगाह है काका जी की। और कहाँ स्थित है? तो प्रतापगढ़ में है। इसको क्या कहा जाता है? कांठल का ताजमहल कहा जाता है। कौन सा क्षेत्र सपाद लक्ष्य के नाम से जाना जाता है? तो अजमेर और नागौर का जो क्षेत्र है जहाँ चौहान वंश के राजा रहते थे, तो ये सपाद लक्ष्य कहलाता है। और वैसे सांभर झील के आसपास का भी नाम आता है, तो थोड़ा बहुत विस्तार इसमें है ही है, तो उस हिसाब से भी सपाद लक्ष्य है वो अजमेर नागौर का क्षेत्र होगा। और इस प्रकार से अपने 45 जो टोटल क्वेश्चन थे वो जो कंप्लीट हो गए हैं या रह रहे हैं 45, ये साइड पूरी कंप्लीट है, मतलब 45 क्वेश्चन टोटल हैं। तो ये 45 क्वेश्चन मुझे लग रहा है कि सबसे मोस्ट है। ये जो अभी 22 नंबर पे जाके जो क्लास आई है वो सबसे इम्पोर्टेंट है आपके लिए। और इसमें से कोई भी अगर नाम छूट रहा हो, बाई चांस नोट्स में नहीं मिला हो, तो जरूर उसको एड ऑन करना है, याद रखना पक्का। और जो भी स्टूडेंट यहाँ तक अभी ये क्लास देख रहे हैं तो एक है वो जिम्मेदारी मान लेना, बिना अघोषित जिम्मेदारी मान लेना कि अगर आप क्लास देख रहे हैं तो उसको स्टेटस पे जरूर लगाना, ताकि आप भी जब भी जाओ उधर मोबाइल की तरफ तो थोड़ा आपका वहाँ से इंटरेस्ट है जो छूटेगा फिर। और कोई और भी जो परेशान करने वाले हैं वो भी ये देखेंगे क्लास तो उनके मन में भी ये आएगा कि वो पढ़ रहा है यार, चलो ठीक है, डिस्टर्ब कम करते हैं उसको। ओके, धन्यवाद।